Hi everyone, welcome to Global Online. So NTA UGC NET re examination को लेकर एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन बच्चों में चल रहा है, जिससे रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट video मैं आपके लिए अभी लेकर आई हूँ। आज हम बात करने वाले हैं कि 18 जून को हुए examination के रिजल्ट एनटीए अभी अनाउंस करने वाला है या फिर री examination conduct करवाया जाएगा, जैसे कि एनटीए ने 28 जून के अपने इस official public notice में कहा था। आप सभी ने ये नोटिस पढ़ा होगा कि 21 अगस्त से 4 सितंबर के बीच में पेपर होना है। बच्चे बहुत डेडिकेशन के साथ इस पेपर की तैयारी करने में लग भी गए थे, लेकिन उसके बाद ही अब पता चल रहा है कि ऑफिशियल वेबसाइट से ये 28 जून वाला नोटिस ही डिलीट कर दिया गया है। तो ऐसे में एक और सवाल अभी सामने आ रहा है कि री एग्जाम की जो हम तैयारी कर रहे थे वो हमें कंटिन्यू करनी चाहिए या फिर हम आराम से बैठ जाएं और रिजल्ट का वेट करते रहें। तो ये video बहुत इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट्स के लिए। इसमें ज़रूर आप लोगों को मैं एक ऐसा रास्ता बताऊंगी जिससे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। सो, सबसे पहले तो देखिए स्टूडेंट्स, जो भी बच्चे मैक्सिमम जो स्टूडेंट्स हैं वो इस समय यही बोल रहे हैं कि रिजल्ट अनाउंस कर देना चाहिए, क्योंकि 18 जून को जो examination हुआ था, क्योंकि ये पेपर देखिए बहुत समय के बाद ऑफलाइन हुआ था, बहुत ही ज़्यादा इजी पेपर आया था, खासतौर पर Paper 1 बहुत ज़्यादा इजी और एक्सपेक्टेड था। सो मैक्सिमम स्टूडेंट्स यही बोल रहे हैं कि रिजल्ट आ जाना चाहिए। तो यहाँ पर दो तरह के स्टूडेंट्स हमारे पास हैं, एक वो हैं जिनका पेपर अच्छा हुआ था जो कि रिजल्ट की डिमांड कर रहे हैं, और दूसरे पेपर दूसरे बच्चे वो हैं जिन्होंने जिनके पेपर में थोड़ी सी कमी रह गई थी और उनको लगता है कि वो पेपर को क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, तो वो सब स्टूडेंट्स चाह रहे हैं कि री examination conduct करवाया जाए। तो उन स्टूडेंट्स के लिए ये video है जो री एग्जाम का वेट कर रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको एक चीज क्लियरली बता देना चाहती हूँ कि देखिए, आप लोग वैसे भी री एग्जाम का वेट कर रहे हो, इन केस अगर ये वाला री examination एनटीए conduct नहीं करवाता है तो आप लोगों के पास ज्यादा समय नहीं है दिसंबर 2024 के पेपर में। आप लोग अपनी तैयारी को कंटिन्यू करते रहिए, जैसे आप लोग पढ़ रहे हो, जो प्रोसेस आप लोग फॉलो कर रहे हो, जो भी क्लासेस में आप लोग अगर एनरोल हुए हो ऑनलाइन या ऑफलाइन, या फिर सेल्फ स्टडी आप लोग कर रहे हो, तो उस चीज में आप लोग बिल्कुल भी अपने माइंड को दूसरी तरफ को डाइवर्ट मत होने दीजिए कि हम पढ़ाई करते रहें या फिर नहीं करते रहें, क्योंकि examination अगर 21 अगस्त से 4 सितंबर के बीच नहीं होगा तो examination आप लोगों का दिसंबर में तो पक्का है कि होना ही है। अब आपको ये तो पता ही है कि लॉकडाउन में एनटीए ने बहुत सारी चीजें लॉकडाउन की वजह से ऊपर नीचे होती थी, examination रेगुलर बेसिस पे कंडक्ट नहीं करवाए जाते थे, लेकिन अब आपको पता है कि लॉकडाउन के बाद से एनटीए साल में दो बार पेपर करवाता ही करवाता है। सो जून वाला पेपर हो चुका है, दिसंबर वाले की तैयारी करते रहिए पूरी डेडिकेशन के साथ। दिसंबर से पहले अगर री एग्जाम हो जाएगा तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं होता है तो आप लोगों के पास फिर सितंबर, अक्टूबर और नवंबर ये तीन महीने होंगे अपनी तैयारी को और भी ज्यादा बूस्टअप करने के लिए।
नेट की जगह पर आप लोग अपना जेआरएफ टारगेट कर सकते हो और बहुत अच्छे नंबर से एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। तो ये एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन था जिसका मैं अभी यही सॉल्यूशन आप लोगों को दे सकती हूँ। इसके अलावा एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट ये भी है कि तैयारी में लगे रहिए, लेकिन तैयारी में इन चीजों का ध्यान रखना है कि आप एग्जाम के लेवल के हिसाब से, पेपर के अपडेटेड पैटर्न के हिसाब से तैयारी कर रहे हैं या फिर नहीं। एंड इन सब चीजों का ध्यान रखते हुए Paper 1 का एक complete course मैं लेकर आई हूँ, जिसके लिए New Batch 22 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है। Daily Live Lectures के साथ आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। यहाँ पर आपको डेली 3 लाइव लेक्चर्स हम प्रोवाइड करवाते हैं, यानी कि 3 यूनिट्स आप लोगों की एक साथ रन हो रही है। तो आप देख सकते हो कितना जल्दी आपका सिलेबस पूरा होगा और उसके बाद MCQs और PYQs हम आपको practice करवाएंगे। इसके साथ ही स्टूडेंट्स आपके लिए Full Syllabus Notes हम PDF फॉर्मेट में लेकर आते हैं। सबसे ज्यादा समय बच्चों को नोट्स बनाने में लगता है, जो कि आपका यहाँ से बच जाएगा। मॉक टेस्ट अवेलेबल है, इसमें दिसंबर 2023 के साथ साथ जून 2024 तक के अपडेटेड क्वेश्चंस को भी ऐड किया गया है। साथ ही इंपॉर्टेंट है ये 5000 प्लस क्वेश्चन बैंक, 50 में से 35 प्लस क्वेश्चंस आप इसी सीरीज में से जरूर पेपर में एक्सपेक्ट कर सकते हो। ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्री वीडियोस और मॉक टेस्ट स्टूडेंट्स आपको बिल्कुल मिस नहीं करने चाहिए, जो कि है Global Online app पर। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आप लिखिए कोर्स का नाम, जैसे ही आप कंटेंट पर जाते हो यहाँ पर आप देखोगे ड्यूरेशन है 1 ईयर। इसका मतलब क्या है कि आप अगर री एग्जाम के लिए इस कोर्स को एनरोल करते हो, री एग्जाम नहीं होता है तो दिसंबर 2024 एग्जाम के लिए ये बेनिफिशियल रहेगा। साथ ही अगर आपका टारगेट ही जून 2025 है तो भी ये कोर्स आपके लिए फायदेमंद है। सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, एक ही बार एनरोल होना है और ये कोर्स आपका पूरा पेपर क्वालिफाई करने में जरूर मदद करेगा। कंटेंट पर जाइए, देखिए बहुत सारा फ्री कंटेंट है यहाँ पर, बहुत सारे फ्री मॉक टेस्ट है इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में। ये बेस्ट कंटेंट हम आपके लिए लेकर आए हैं। इसके अलावा भी अगर कोई डाउट्स आपके माइंड में अभी भी हैं तो आप गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर इजीली हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। सो, इसी के साथ स्टूडेंट्स फिर डिस्कशन को एंड करते हैं। और भी कोई सवाल पूछने हैं तो डायरेक्टली मुझसे आप Ankita Sood Paper 1 NET SET Preparation के नाम से इस टेलीग्राम ग्रुप में कनेक्ट करके मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो। सो एंड करते हैं आज के डिस्कशन को। मैं उम्मीद करती हूँ आपके माइंड में जो सवाल थे उनका सॉल्यूशन आपको जरूर मिल गया होगा। Thank you so much and I wish you all the very best.